हेलो जी, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, स्वागत है बच्चों आप सभी का doubtnut live पर। तो बेटा जी हमारा अध्याय चल रहा है कौन सा? पुष्पीय पादपों में लैंगिक जनन। ठीक है, आइए देखिए, हमने कल पुष्प की संरचना देख ली थी, पुष्प के भाग पढ़ लिए थे। ठीक है, यहां तक समझ में आ गया था। फिर हमने किसकी बात करी थी? नर जनन तंत्र की, जिस नर जनन तंत्र में हमने क्या बात करी थी? पुंकेसर की। ठीक है, ये पुंकेसर जो है इसकी हमने बात कर ली थी और फिर हमने इसकी आंतरिक संरचना देखी थी। ठीक है, क्या बात करने वाले हैं देखिएगा, ये संरचना देखने वाले हैं। वेरी गुड, कईयों ने बहुत अच्छे बहुत अच्छे, कईयों ने आंसर्स दिए हैं। चलिए, तो हम यहां पर ये संरचना देख रहे हैं जो कल जाते जाते मैंने आपको बताई थी बेटा जी। अब इस संरचना में देखिएगा क्या क्या चीजें हम पढ़ चुके हैं, एक बार जरा जल्दी से देखते हैं। देखिए, सबसे बाहर बेटा जी जो स्तर मिल रही थी, जल्दी से देखते हैं कौन सी मिल रही थी, जरा जल्दी से मुझे बताएं। बाहर जो सबसे बाहर जो स्तर मिल रही थी किसमें? परागकोश में। अच्छा, इतना तो पता है ना, परागकोश की कितनी पालियां थी? दो। एक पाली में कितने किनारे थे? दो। टोटल परागकोश में कितने किनारे थे? चार। यानी किनारे को हम क्या बोलते हैं? कोष्ठ। कितने कोष्ठ किए था? चार कोष्ठ किए था। प्रत्येक कोष्ठ को हमने क्या बोला था? लघु बीजाणु धानी। यहां तक समझ में आ गया था ना। अब ये एक लघु बीजाणु धानी है जिसमें सबसे बाहर वाली स्तर जो है उसको हमने क्या बोला है? बाह्य त्वचा। ठीक है, अब एक बच्चे ने बोला सर इंग्लिश में भी लिख दिया करें, ये लो जी एपिडर्मिस। ठीक है बेटा जी, अब इसके अंदर कौन सी त्वचा मिल रही है या इसके नीचे कौन सी स्तर मिल रही है? ये एक और स्तर मिल रही है। इस स्तर को बोला जाता है बेटा जी, याद रखना क्या? अंतस्थीसियम। ये भी हमने देख लिया था। ठीक है बेटा जी, अंतस्थीसियम के नीचे एक और स्तर मिल रही थी, ये वाली। इस स्तर को हमने क्या नाम दिया था? मध्य स्तर। याद आ रहा है ना, कल बात करी थी हमने, जस्ट रिवाइज कर रहा हूं ताकि आप भूल ना गए हो। ठीक है, और इसके नीचे सबसे इंपॉर्टेंट स्तर है कौन सी? आपकी टैपिटम। ठीक है, अब देखकर मुझे बताएं जल्दी से, ये जो टैपिटम है, ये टैपिटम आपको कैसी दिखाई दे रही है? क्या ये बहुकेंद्रकीय है या एकल केंद्रकीय है? देखिए बाकी सारी जो हैं उन सभी में एक एक केंद्रक मिल रहा है। कितना मिल रहा है? एक एक केंद्रक मिल रहा है। लेकिन कहीं ना कहीं टैपिटम जो है उसके अंदर बहुत सारे केंद्रक मिलने हैं। तो याद रखना टैपिटम के रिस्पेक्ट में दो चीजें। पहला बिंदु क्या याद रखना है कि टैपिटम पोषण प्रदान करेगी। किसको प्रदान करेगी अभी देखते हैं।
टैपिटम का मुख्य कार्य क्या है? क्या प्रदान करना? पोषण। और टैपिटम की कोशिकाएं कैसी होती हैं? बहुकेंद्रकीय। बताइए, बिल्कुल सिंपल शब्दों में मैंने आपको समझाया है। क्लियर हो गया ये वाली चीज? लिख लीजिए इसको। क्या टैपिटम कैसी है बेटा जी? बहुकेंद्रकीय है। ठीक है, अब इन चार स्तरों के अंदर क्या मिलता है? देखिएगा, इन चार स्तरों के अंदर मिल रही है क्या? एक उत्तक मिल रहा है या कोशिकाएं मिल रही हैं। ठीक है, इन कोशिकाओं को ध्यान से सुनना, इन कोशिकाओं को जो यहां पर मिल रही हैं, जो द्विगुणित हैं, बेटा जी याद रखना है, कैसी हैं ये? द्विगुणित हैं। ठीक है, इन कोशिकाओं को हमने नाम दिया है, ध्यान से सुनना, इन कोशिकाओं को हमने नाम दिया है क्या? लघु बीजाणु मातृ कोशिका। ठीक है, याद रखना, क्या नाम दिया बेटा जी? लघु बीजाणु मातृ कोशिका, जो कैसी हैं? द्विगुणित हैं, भूलना मत ये चीज। ठीक है, अच्छा, अब इसका ना एक और नाम है, कहीं कंफ्यूज मत हो जाइएगा, कहीं बुक में अगर पढ़ो या नोट्स में अगर पढ़ो तो इन कोशिकाओं का एक और नाम है, क्या बोलते हैं इनको? पराग मातृ कोशिका। ठीक है, तो या तो बोल देते हैं इनको बेटा जी पराग मात्र कोशिका, या बोलते हैं बेटा हम इनको क्या? लघु बीजाणु मातृ कोशिका, जो कैसी हैं? द्विगुणित हैं, जो चारों तरफ से कवर्ड हैं। कितनी स्तरों से? चार स्तरों से। कार्य मैंने आपको इनका बता दिया है। ठीक है, अब देखिए आगे क्या होने वाला है। अब ध्यान से सुनना, ये जो कोशिकाएं, सीरियसली सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा, ये जो कोशिकाएं हैं ये अपने चारों तरफ क्या एक स्तर का निर्माण करती हैं। अपने चारों तरफ क्या निर्माण कर रही हैं? एक स्तर का निर्माण कर रही हैं। ठीक है, और वो स्तर आपने याद रखनी है, उस स्तर का नाम याद रखना बेटा जी, उस स्तर को बोला जाता है क्या? कैलोज। भूलना मत, क्या नाम दिया जाता है भैया? कैलोज। और कैलोज कौन है? 11th class में याद करिए जैव अणु चैप्टर पढ़ा था, वहां पर एक शब्द आया था कार्बोहाइड्रेट, आया था ना, तो याद रखना कैलोज एक प्रकार का कौन है बेटा जी? याद रखना कौन? कार्बोहाइड्रेट। ठीक है, याद रखिएगा। तो कैलोज कौन है? कार्बोहाइड्रेट, जो एक स्तर है, ध्यान से सुनना, एक स्तर है जो किसके चारों तरफ चढ़ गई है? किसके? लघु बीजाणु मातृ कोशिका या पराग मातृ कोशिका। बताएं, यहां सिंपल सी संरचना समझ में आ गई है। अब आप मुझे बताएं, ये एक कौन है? लघु बीजाणु धानी। ध्यान से सुनना, कौन है बेटा ये? लघु बीजाणु धानी। ठीक है, ये लघु बीजाणुधानी में चार स्तरें दिख रही हैं और उसके अंदर जो उत्तक दिखाई दे रहा है वो किससे बना हुआ है? लघु बीजाणु मातृ कोशिका या पराग मातृ कोशिका, जो कैसी हैं? द्विगुणित हैं, जिनके चारों तरफ कैलोज की स्तर पाई जा रही है। चलें आगे, सिंपल सा था। अब आगे क्या होएगा देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। यहां पर आगे होने वाला है क्या ये। अच्छा, ये संरचना समझ में आ गई बेटा जी आपको। इस संरचना में बाहर कहीं एपिडर्मिस लिखा हुआ है, यानी बाह्य त्वचा। एंडोथीशियम, इसको अंतस्थीसियम था ना, अंतस्थीसियम को इंग्लिश में बोलते हैं एंडोथीशियम। बेटा मध्य स्तर को इंग्लिश में बोलते हैं मिडिल लेयर, ठीक है, और टैपिटम को इंग्लिश में टैपिटम बोलते हैं, ठीक है। समझ में आ गया, यहां तक सिंपल सा था। अब इसके नीचे देखिएगा, ये कोशिकाएं दिख रही हैं आपको, लाल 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 जिनका केंद्रक है। इन कोशिकाओं को यहां पर इंग्लिश में बोला है माइक्रोस्पोर मदर सेल। हिंदी में मैंने आपको क्या नाम बताया? लघु बीजाणु मातृ कोशिका, ठीक है। तो यही चीज तो मैंने अभी अभी आपको पीछे दिखाई थी, यही चीज तो थी बिल्कुल। क्या? बाह्य त्वचा, अंतस्थीसियम, मध्य स्तर, टैपिटम, उसके नीचे कौन है, उसके अंदर कौन है? लघु बीजाणु मातृ कोशिका। ये मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब आगे जो टॉपिक आ रहा है वो आ रहा है लघु बीजाणु जनन। अब साहब ये क्या है समझने की कोशिश करते हैं। देखिएगा बेटा, आपको यहां पर ये जो कोशिकाएं दिख रही है, क्या नाम है इनका? माइक्रोस्पोर मदर सेल, यानी ये है, मान लेते हैं कौन, हमारी द्विगुणित थी कौन? लघु बीजाणु मातृ कोशिका, लघु बीजाणु मातृ कोशिका, ठीक है। कैसी थी बेटा जी ये आपकी? द्विगुणित थी, दिखाई दे रही है। इसके ऊपर एक स्तर थी, किसकी स्तर थी बेटा जी? कैलोज की स्तर थी। ये मैंने आपको समझा दिया। अब होने वाला है क्या? एक विभाजन। क्या होने वाला है भैया? एक विभाजन होने वाला है। उस विभाजन को बोला जाता है अर्धसूत्री विभाजन, ठीक है। अब जिन्होंने 11th class में अर्धसूत्री विभाजन ध्यान से नहीं पढ़ा था, जल्दी से सुनिएगा बेटा जी। अर्धसूत्री विभाजन, दो तरीके के विभाजन सुने थे, एक होता है समसूत्री और एक होता है अर्धसूत्री। ये एक कोशिका है, चलिए पिछले पेज पर दिखाता हूं ताकि समझ में आ जाएगा। ये एक कोशिका है, द्विगुणित है, इसमें मैंने विभाजन कराया कौन सा? समसूत्री। ध्यान से सुनना, कौन सा कराया? समसूत्री। समसूत्री में आगे वर्ड आ रहा है सम और फिर आ रहा है सूत्री। सूत्री शब्द आया है किससे? गुण सूत्र से, ठीक है। तो सूत्री का मतलब गुण सूत्र और सम का मतलब होता है समान। तो अब आप मुझे बताएं, ये जनक कोशिका और ये जो दो पुत्री कोशिकाएं बनी हैं, कौन से विभाजन से? समसूत्री विभाजन से। जरा देखकर मुझे बताएं, जनक कोशिका और पुत्री कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या समान है या नहीं है? ऐसा विभाजन क्या कहलाएगा आपका? समसूत्री। ठीक है, आइए, ये एक कोशिका जो कैसी है बेटा जी? द्विगुणित है। अब मैं इसमें कराने वाला हूं अर्धसूत्री। क्या कराने वाला हूं? अर्धसूत्री। ठीक है, अर्धसूत्री। अच्छा, समसूत्री को इंग्लिश में बोलते हैं माइटोसिस और अर्धसूत्री को बोलते हैं मियोसिस। ठीक है, अब देखिए समसूत्री तो एक ही चरण में हो गया, एक कोशिका से सीधा दो कोशिकाएं बन गई है। लेकिन अर्धसूत्री जो होता है वो दो भागों में होता है। एक होता है अर्धसूत्री प्रथम, ठीक है, जब अर्धसूत्री प्रथम होता है तो दो कोशिकाएं बनती है बच्चों, और दोनों कोशिकाओं में गुणसूत्र की संख्या क्या हो जाती है? आधी हो जाती है। तो जरा सोचिए, सूत्री का मतलब क्या था? गुणसूत्र, और अर्ध का मतलब क्या है? आधा, यानी गुणसूत्रों की संख्या क्या हो गई है? आधी हो गई है। किसमें? अर्धसूत्री विभाजन प्रथम में। ठीक है, लेकिन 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 ध्यान से सुनिए, मैंने आपको बोला था कि अर्धसूत्री विभाजन दो चरणों में होता है। एक होता है अर्धसूत्री विभाजन प्रथम और दूसरा होएगा कौन सा? अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय। अर्धसूत्री विभाजन प्रथम, अब इन दोनों में होगा क्या होगा भैया? अर्धसूत्री विभाजन सेकंड, यानी द्वितीय अर्धसूत्री सेकंड। ठीक है, अब ये अर्धसूत्री सेकंड जो होता है बेटा जी, ये बिल्कुल बराबर होता है किसके जैसा? इक्वल टू लिख देता हूं किसके जैसा? समसूत्री के जैसा। अब आप मुझे बताएं समसूत्री में क्या हुआ था, जरा सोचिए। जनक कोशिका और पुत्री कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या समान थी या आधी हो गई थी? समान थी ना। अब मैंने बोला ये दो कोशिकाएं बन गई हैं, ये दोनों कोशिकाओं से अब हम इससे दो कोशिका बनाएंगे, इससे भी दो कोशिका बनाएंगे। अब आप मुझे बताएं, ये जनक कोशिकाएं और ये पुत्री कोशिकाएं हैं। अब आप मुझे बताएं अर्धसूत्री विभाजन द्वितीय किसके जैसा है? समसूत्री, यानी गुणसूत्रों की संख्या क्या रहेगी? समान रहेगी। यानी ये अगर अगुणित है तो ये कोशिका भी कैसी होएगी? अगुणित। ये अगुणित है तो इससे बनने वाली पुत्री कोशिकाएं भी कैसी होंगी? अगुणित। यानी कहीं ना कहीं ये दोनों विभाजन कौन से? अर्धसूत्री फर्स्ट और अर्धसूत्री सेकंड मिलकर कहलाते हैं अर्धसूत्री विभाजन।
याद रखना क्या बोलते हैं इनको? अर्धसूत्री विभाजन। तो बेटा जरा जल्दी से सोचिए, अर्धसूत्री विभाजन जब खत्म होएगा तो एक द्विगुणित कोशिका से चार कोशिकाएं बनेंगी और कैसी होंगी वो? अगुणित होंगी, यानी कहीं ना कहीं आधी हो जाएगी किसकी संख्या? गुणसूत्रों की। क्या इतनी सी बात समझ में आ गई है? चलें आगे। अब आगे देखते हैं बेटा जी, यहां पर जल्दी से देखते हैं, फटाफट देखिएगा। ये हमने बात करी थी किसकी, मान लेते हैं ये हमारी है कौन? लघु बीजाणु मातृ कोशिका, ठीक है। अब ये लघु बीजाणु मातृ कोशिका के अंदर सोचना, इस लघु बीजाणु मातृ कोशिका के अंदर अगर अर्धसूत्री विभाजन पूरा हो जाएगा, क्या कंप्लीट हो जाएगा अर्धसूत्री विभाजन? तो आप मुझे बताएं कितनी कोशिकाएं बनेंगी इस एक कोशिका से? अभी अभी बताया था, जब कंप्लीट हो जाएगा अर्धसूत्री कितनी बनेंगी? चार बनेंगी कि दो बनेंगी? चार बनेंगी ना, और वो चारों अगुणित होंगी कि द्विगुणित होंगी? जरा सोचिए, गुणसूत्रों की संख्या क्या हो जाएगी? आधी हो जाएगी, यानी चार कोशिकाएं बनेंगी और वो चारों कोशिकाएं कैसी होंगी? अगुणित होंगी, क्योंकि क्या हो चुका है? अर्धसूत्री विभाजन। बड़े प्यार से आराम से समझाया, क्लियर है ये वाली चीज? अब आप मुझे बताएं, ये जो चार कोशिकाएं बनी हैं ये किससे बनी है? लघु बीजाणु मातृ कोशिका से ये चार कोशिकाएं बनी है ना। इन चारों कोशिकाओं को बेटा जी बोला जाता है, याद रखना क्या? लघु बीजाणु। याद रखना क्या नाम देते हैं बच्चों? लघु बीजाणु, ठीक है। अब सोचिए, लघु बीजाणु मातृ कोशिका से चार लघु बीजाणु बनाने की प्रक्रिया क्या कहलाती है भैया? याद रखना ये क्या बोलते हैं? लघु बीजाणु जनन। तो आप जरा सोचिए, लघु बीजाणु जनन का मतलब क्या था? किसका निर्माण? लघु बीजाणुओं का निर्माण। किससे? लघु बीजाणु मातृ कोशिका से। इतनी सी बात समझ में आई? अब इधर देखिएगा, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। देखिएगा, ये जो चार लघु बीजाणु बने हैं इनको इंग्लिश में बोलते हैं, याद रखना, माइक्रोस्पोर, ठीक है। मैं इंग्लिश में भी शब्द लिख दूंगा, ठीक है, इस चीज की टेंशन मत लीजिएगा। लघु बीजाणु मातृ कोशिका को हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? Microspore mother cell, ठीक है। क्लियर है ये वाली चीज? माइक्रोस्पोर मदर सेल कौन है? लघु बीजाणु मातृ कोशिका, जिसमें अर्धसूत्री विभाजन करने से चार क्या बन गई है? लघु बीजाणु। अब सोच समझ के मुझे बस इतना सा बात बताएं, ये कोशिका बेटा जी एक स्तर के अंदर है या नहीं है? उस स्तर का नाम क्या था जरा सोचिए, ये स्तर कौन सी थी? कैलोज थी ना।
है ना। अब सोचिए, मैं एक कोशिका हूं और ये जो रूम है ये एक कैलोज स्तर है। मैं कौन हूं? लघु बीजाणु मातृ कोशिका। और ये रूम जो है, इसकी जो स्तर है, ये दो दीवार है, ये कौन है? कैलोज है, ठीक है। मेरे अंदर हुआ क्या? अर्धसूत्री विभाजन। मेरे से चार कोशिकाएं बन गई है जिनको मैंने क्या बोला है? लघु बीजाणु। जरा सोचिए, वो चार कोशिकाएं इसी रूम के अंदर है या नहीं है? यानी इन चारों कोशिकाओं के ऊपर क्या मिल रही है? स्तर मिल रही है, और उस स्तर को हम क्या बोल रहे हैं? कैलोज। तो सिंपल भाषा में बोलूं, एक स्तर जिसके अंदर एक कोशिका, कोशिका कौन? लघु बीजाणु मातृ कोशिका, जिसके अंदर हुआ अर्धसूत्री विभाजन, जिससे चार कोशिकाएं बनी हैं जिनका नाम है लघु बीजाणु, जो एक स्तर के अंदर मिल रही हैं, क्या नाम है उसका? कैलोज। और ये संरचना पूरी की पूरी संरचना क्या कहलाती है? लघु बीजाणु चतुष्क। अब इतना तो समझ में आता है ना, चतुष्क का मतलब चार, यानी चार लघु बीजाणु आसपास मिल रहे हैं। क्यों आसपास मिल रहे हैं? क्योंकि चारों के चारों कवर्ड हैं किससे? कैलोज स्तर से। क्या यहां तक की पूरी प्रक्रिया समझ में आ गई है? इसी प्रक्रिया को हमने इस डायग्राम से दिखाया बेटा जी। कौन सा डायग्राम? लघु बीजाणु जनन, जिसमें ये एक कोशिका है, पीली सी दिख रही है, और इस पीली सी कोशिका के बाहर नीली सी एक स्तर दिख रही है। नीली स्तर कौन है बेटा जी? कैलोज है। और पीली कोशिका कौन है? लघु बीजाणु मातृ कोशिका, जिसका केंद्रक डिप्लॉइड यानी द्विगुणित है, ठीक है। अब इस कोशिका से दो कोशिकाएं बनी, दो से फिर फाइनली कितनी बन गई है? चार। और ये चार कोशिकाएं जो हैं वो अभी भी किससे कवर्ड हैं? कैलोज स्तर से। समझ में आ गया? और देखिए इंग्लिश में इसको क्या दे रखा है नाम? टेट्राड। टेट्राड का मतलब होता है चतुष्क, ठीक है। तो अब आप मुझे बताएं, क्या आपको ये पूरा लघु बीजाणु जनन क्लियर है? सिंपल सा था। अब ये बोर्ड में क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान से सुनना। आपके बोर्ड में क्वेश्चन पूछा जाता है क्या कि लघु बीजाणु जनन क्या होता है? सीधा सीधा आपको बताना है, लघु बीजाणु जनन एक प्रक्रिया है जिससे लघु बीजाणु मातृ कोशिका चार लघु बीजाणुओं का निर्माण करती है। कौन से विभाजन से? अर्धसूत्री विभाजन। क्लियर है? चलें आगे, आइएगा आगे चलते हैं बेटा जी। आगे हम बात करते हैं, देखिएगा ध्यान से सुनिएगा। अब ध्यान से देखिएगा, ये हमारी चार स्तरें हैं। कौन सी चार स्तर हैं जरा जल्दी से सोचिए, बार बार नाम नहीं बताऊंगा। A B C D। A कौन थी? बाह्य त्वचा। बी कौन थी? अंतस्थीसियम। सी कौन है? मध्य स्तर। डी कौन है? टैपिटम। याद आ रहा है? ऐसा कुछ पढ़ा था अभी अभी।
अब देखिएगा अंदर यहां पर कौन मिल रहा था, जरा याद करिए, मैंने आपको बताया था क्या मिल रही थी, लघु बीजाणु मातृ कोशिका मिल रही थी ना। लघु बीजाणु मातृ कोशिका ने क्या कर लिया, अर्धसूत्री विभाजन, और क्या बना दिए, चार लघु बीजाणु जो एक स्तर से स्तरित हैं। कौन सी स्तर थी, कैलोज। क्या बन गया था, चतुष्क बन गया था ना। अब देखिएगा कुछ चतुष्क ऐसे दिखाई दे रहे हैं, ठीक है बच्चों, चार कोशिकाएं दिख रही हैं आपको। ये क्या है, ये चतुष्क है, ठीक है। और इन चतुष्क के अंदर जो कोशिकाएं उनको हमने क्या नाम दिया है, लघु बीजाणु। क्या नाम दिया बच्चों, लघु बीजाणु नाम दिया है, ठीक है। अब आगे क्या होने वाला है, अब ध्यान से सुनना। हम बोलेंगे अब परागकोश का स्फुटन होएगा। परागकोश का क्या होएगा बच्चों, स्फुटन होएगा। स्फुटन का मतलब तो समझ में आता है ना बच्चा, स्फुटन का मतलब क्या होता है, फटना। स्फुटन का मतलब क्या होता है, फटना। अब ये जो परागकोश है इसको इस तरीके से समझिए, देखिए ये मेरे दोनों हाथ हैं, मान लेते हैं ये, ठीक है। ये एक हाथ में ये वाला भाग जो था ये एक पाली है और ये दूसरी पाली है। मैंने दोनों पालियों को जोड़ रखा है, ठीक है, ठीक है, नमस्ते। क्या है, ये दो पालियां हैं। अब आप मुझे बताएं, ये दोनों पालियां जब खुलेंगी, खुलेंगी यानी कौन फटेगा, परागकोश फटेगा, तो अंदर से कुछ निकलेगा। क्या निकलेगा? अब आप बोलेंगे सर परागकण निकलता है। भैया हमने परागकण बना दिया क्या? नहीं, अभी परागकण नहीं बनाया, अभी तो सिर्फ हमने चतुष्कों का निर्माण किया है। अब आगे क्या होएगा, आगे ध्यान से सुनना, अब आगे क्या होने वाला है। यानी परागकोश के स्फुटन यानी फटने से पहले, अभी हमने किसको नहीं यहां पर स्फुटन होने दिया, परागकोश को फटने नहीं दिया, उससे पहले क्या करने वाले हैं, ध्यान से सुनिएगा, बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज है। क्या देखिएगा बेटा जी, यहां पर ये कोशिका जो थी, कौन सी कोशिका है जरा जल्दी से मुझे बताएं, ये कोशिका कौन सी है, लघु बीजाणु। कौन है बच्चों, लघु बीजाणु, ठीक है। इस लघु बीजाणु को मैंने बाहर निकाला, ठीक है, आइएगा बाहर निकालते हैं बेटा जी, इसको साइड में यहां पर दिखाता हूं मैं।
ये हमारी एक कोशिका है। आप मुझे बताएं, देखते हैं कौन सीरियसली पढ़ रहा है। आप मुझे बताएं सोच समझ के, ये जो लघु बीजाणु है ये अगुणित है कि द्विगुणित है? सोच समझ के मुझे बताएं, जल्दी से बताएं, लघु बीजाणु कैसी है, अगुणित के द्विगुणित? तो मैक्सिमम बच्चे आंसर दे देंगे कैसी है भैया, ये अगुणित है। ठीक है, चलें आगे। अब ये अगुणित कौन थी भैया? लघु बीजाणु जो थी। ठीक है, अब इस अगुणित लघु बीजाणु में क्या होने वाला है, सुनना ध्यान से सुनना। इसमें केंद्रक का विभाजन होएगा। किसका विभाजन होएगा बच्चों? केंद्रक का। ठीक है, अभी देखिए ये इसी के अंदर है, इस चतुष्क के अंदर है। ठीक है, इसके अंदर किसका विभाजन होएगा? केंद्रक का। तो अब आप मुझे बताएं कितने केंद्रक बनेंगे? दो बनेंगे। कितने केंद्रक बनेंगे? दो, क्योंकि केंद्रक विभाजन का मतलब ही क्या होता है? केंद्रक का विभाजन। कितने केंद्रक बनेंगे बेटा? दो। लेकिन ध्यान से सुनना, यहां पर जो केंद्रक जो दो बनेंगे उनमें से एक बड़ा होगा और एक छोटा होगा। एक बड़ा है और एक छोटा है। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं थी? चलिए अब ध्यान से सुनना, जो बड़ा केंद्रक है उस बड़े केंद्रक को हम बोलते हैं कायिक केंद्रक। सिंपल सिंपल शब्दों में बिल्कुल आराम से तसल्ली से मैं आपको पढ़ा रहा हूं क्या कि भैया ये चतुष्क बना दिए थे क्या करके, लघु बीजाणु जनन करके। यहां तक समझ में आ गया था। लघु बीजाणु जनन होने के बाद इस चतुष्क में कौन मिल रहे थे? लघु बीजाणु। उनमें से एक लघु बीजाणु मैंने निकाल कर आपको यहां पर दिखाया। इस लघु बीजाणु में हमने केंद्रक का क्या कर दिया? विभाजन कर दिया, जिससे दो केंद्रक बने हैं, एक बड़ा और एक छोटा। बड़े केंद्रक को हमने क्या नाम दिया है भैया? बड़ा केंद्रक क्या कहला रहा है? कायिक केंद्रक। और जो छोटा है उसे हमने बोला है जनन केंद्रक। ठीक है, छोटा वाला क्या कहला रहा है? जनन केंद्रक। बड़ा वाला क्या कहला रहा है? कायिक केंद्रक। अब आप मुझे बताएं आपने क्या कराया है? केंद्रक का विभाजन। ठीक है, लेकिन क्या वो इक्वल था कि अनइक्वल था? क्या वो बराबर था या बराबर नहीं था? बराबर नहीं था, क्योंकि यहां पर दो केंद्रक जो बने, एक बड़ा बना है और एक कैसा बना है? छोटा बना है। ठीक है, समझ में आ गया यहां तक। अब आगे देखिएगा। अब वो बच्चे जिन्होंने 11th class थोड़ा सा ध्यान से सुनी होगी उनको याद आ रहा होगा बेटा जी, देखिएगा ध्यान से सुनना। ये एक कोशिका, देखिएगा बेटा ध्यान से सुनना, ये एक कोशिका जिसमें एक केंद्रक है, मान लेते हैं ये केंद्रक है। ठीक है, जब कोशिका विभाजन करती है, ये कोशिका को विभाजन करना है तो सबसे पहले कौन विभाजन करता है? क्या इसका केंद्रक विभाजन करता है या कोशिका द्रव्य विभाजन करती है? पहले कौन विभाजन करता है? केंद्रक। यानी इस कोशिका के अंदर दो केंद्रक बन जाएंगे।
ठीक है, इस प्रक्रिया को ध्यान से सुनना, इस प्रक्रिया को बोला जाता है सिंपल केंद्रक विभाजन। ठीक है, अब बेटा जी इसको इंग्लिश में बोला जाता है, याद रखना क्या, कैरियोकाइनेसिस। क्या नाम देते हैं? कैरियोकाइनेसिस, यानी केंद्रक का विभाजन। ठीक है, अब एक कोशिका के अंदर दो केंद्रक हो गए। अब आगे क्या होएगा? अब आगे होएगा ये कोशिका द्रव्य जो यहां पर मिल रहा है इसका विभाजन, यानी कहीं ना कहीं जब जरा सोचिए ये कोशिका द्रव्य का विभाजन होएगा तो इस तरीके से दो कोशिकाएं बन जाएंगी या नहीं बन जाएंगी? आपने किसका विभाजन कर दिया? कोशिका द्रव्य का विभाजन कर दिया। यानी जरा सोचिए ये स्तर दिख रही है, ये अंदर की तरफ इस तरीके से मुड़ जाएगी, आगे जाती जाएगी, जाती जाएगी, जाती जाएगी, जाती जाएगी, जाती जाएगी, और फाइनली दो कोशिकाएं बन जाएंगी या नहीं बन जाएंगी? बन जाएंगी ना। अब आप मुझे बताएं, पहले चरण में किसका विभाजन हुआ था? केंद्रक का। दूसरे चरण में किसका विभाजन हुआ है? कोशिका द्रव्य का विभाजन। और जो ये कोशिका द्रव्य का विभाजन होता है बेटा जी ध्यान से सुनना, ये जो कोशिका द्रव्य का विभाजन होता है इसे बोला जाता है क्या, याद रखना क्या, साइटोकाइनेसिस या कोशिका द्रव्य विभाजन। ठीक है, इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं? साइटोकाइनेसिस। ठीक है बेटा जी, तो प्यारे प्यारे बच्चों, 12th में हिंदी मीडियम वाले बच्चों, क्या ये सिंपल सी चीज आपको समझ में आई है, हल्की फुल्की सी, क्या कि कोशिका में विभाजन में सबसे पहले केंद्रक का होएगा, फिर कोशिका द्रव्य का होएगा। समझ में आ गया? पहले कैरियोकाइनेसिस होएगा, फिर साइटोकाइनेसिस होएगा। अब आप बोलेंगे क्यों बताया, क्या रीजन था? सोच समझ के मुझे बताएं, ये आपकी कौन थी? ये थी लघु बीजाणु। कौन था बेटा ये? लघु बीजाणु। ये लघु बीजाणु में कहीं ना कहीं आपने पहले क्या कराया है? क्या आपने कोशिका द्रव्य का विभाजन कराया क्या? नहीं, आपने किसका विभाजन करा दिया? केंद्रक का। लेकिन वो केंद्रक का विभाजन बराबर हुआ? नहीं, बराबर नहीं हुआ, असमान हुआ। एक छोटा केंद्रक बना और एक बड़ा। बड़े को हमने क्या बोल दिया है? कायिक। छोटे को हमने क्या बोल दिया? जनन। सिंपल सा था ना। चलें आगे, अब आगे देखिएगा। अब आप सोच समझ के मुझे बताएं, केंद्रक का विभाजन तो करा दिया, अब किसका विभाजन कराओगे बताएं? केंद्रक का हो गया, अब किसका कराओगे? कोशिका द्रव्य का कराओगे या नहीं कराओगे? कराओगे ना। अब आप मुझे बताएं, कोशिका द्रव्य का जब विभाजन कराएंगे बेटा जी, तो जल्दी से सोच समझ के मुझे बताएं, कोशिका द्रव्य का जब विभाजन होएगा तो कितनी कोशिकाएं बनेंगी? जल्दी बताएं कितनी कोशिकाएं बनेंगी। यहां से यहां से कुल मिला के दो कोशिकाएं बनेंगी, ठीक है। एक होएगी बड़ी, एक कैसी होएगी बेटा जी? बड़ी होएगी, और एक होएगी कैसी? छोटी। एक में बड़ा केंद्रक और एक में छोटा केंद्रक। समझ में आ गया? अब आप मुझे बताएं, यहां से यहां तक किसका विभाजन हुआ? केंद्रक का, यानी यहां से यहां तक क्या हुआ? कैरियोकाइनेसिस। और फिर यहां से यहां तक किसका विभाजन हुआ? कोशिका द्रव्य का। ये क्या हो जाएगा आपका? कोशिका द्रव्य विभाजन यानी साइटोकाइनेसिस, ठीक है। अब आप मुझे बताएं, पहले तो दो केंद्रक थे, अब क्या है यहां पर? दो कोशिकाएं हैं या नहीं है, है ना? अब इन दोनों कोशिकाओं में जो बड़ी वाली कोशिका है जिसके अंदर कायिक केंद्रक मिल रहा है, अब इस कोशिका को मैं क्या बोलूंगा? कायिक या नलिका कोशिका। अब आप में से कई बच्चे क्वेश्चन पूछेंगे, सर इसको नलिका क्यों बोला है, क्यों बोला है नलिका? देखिए बेटा, ये जो संरचना है ना, आगे जाके किसका निर्माण करने वाली है? परागकण का, ठीक है। ध्यान से सुनना, लघु बीजाणु आगे जाके बनने वाला है क्या? परागकण, सीधा सीधा शब्दों में बोलते हैं। और परागकण, इतना तो आपको पता होगा कि परागकण जब जाता है और वर्तिकाग्र पर पहुंचता है तो वहां पर अंकुरित होता है, तो एक नलिका निकलती है जिसे हम क्या बोलते हैं? पराग नलिका बोलते हैं ना। अब जरा सुनना, वो पराग नलिका के विकास के लिए उत्तरदायी होती है कौन सी कोशिका? कायिक कोशिका। इसलिए हमने इसको क्या नाम दिया है? नलिका कोशिका। जिनको नहीं समझ में आया, नो टेंशन, आएगा जब आगे ये टॉपिक आएगा तब वापस वहां पर रिपीट करूंगा कि क्यों इस कायिक कोशिका को हमने नलिका कोशिका बोला है, ठीक है। अभी यहीं पर छोड़ो, कायिक कोशिका का बस नाम याद रखना। क्या बोलते हैं इसको? नलिका कोशिका, क्योंकि ये कोशिका आगे जाके निर्मित करेगी या विकास करेगी किसका? पराग नलिका का, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्या है ये कोशिका? अब जरा सोचिए, ये कोशिका को मैं क्या बोलूंगा? जनन केंद्रक, जिसके अंदर होएगा क्या? जनन कोशिका। तो अब आप मुझे बताएं कितनी कोशिकीय अवस्था आपको दिखाई दे रही है? दो कोशिकीय अवस्था दिखाई दे रही है, दिख रही है ना? कोई कंफ्यूजन तो नहीं था? चलें आगे। अब आगे देखिएगा, ध्यान से सुनना बेटा, जल्दी से मुझे बताएं ये सारा का सारा काम कहां पर हो रहा है? जल्दी से मुझे बताएं ये सारा का सारा काम जो है ये कहां पर हो रहा है? क्या स्फुटन हो गया है? क्या परागकोश फट गया? नहीं, अभी परागकोश नहीं फटा। लघु बीजाणु धानी के अंदर कहीं चतुष्क मिल रहे थे, कहीं चतुष्क मिल रहे थे या नहीं मिल रहे थे? मिल रहे थे ना। कौन मिल रहे थे भैया? चतुष्क मिल रहे थे। इन चतुष्कों के अंदर ही ये काम चल रहा है अभी, ठीक है। चलें आगे। अब देखिएगा, ये जनन कोशिका में कितने केंद्रक हैं? एक केंद्रक है, ठीक है। अब आगे क्या होएगा, ध्यान से सुनिएगा।
अब इस कोशिका में एक और परिवर्तन आएगा और सोच समझ के मुझे बताएं क्या परिवर्तन आता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। सोच समझ के मुझे बताइएगा क्या परिवर्तन आता हुआ दिख रहा है बेटा जी आपको। क्या आपको यह दिखाई दे रहा है कि ये जो जनन कोशिका थी, इस जनन कोशिका में कितने केंद्रक थे? एक केंद्रक था ना, हमने उस केंद्रक में वापस से विभाजन करा दिया। अब जरा सोचिए, जनन कोशिका के जो केंद्रक था उसमें विभाजन कराना है तो एक केंद्रक से कितने केंद्रक बन गए हैं? दो। ठीक है, अब आप मुझे बताएं क्या यहां से यहां तक आपको क्या दिखाई दे रहा है? केंद्रक का विभाजन के कोशिका द्रव्य का विभाजन? किसका दिख रहा है? सिंपल, केंद्रक का विभाजन दिख रहा है ना यहां पर। अब क्या होएगा जल्दी से मुझे बताएं, किसका विभाजन होएगा? कोशिका द्रव्य का। लेकिन किसके कोशिका द्रव्य? जनन कोशिका के कोशिका द्रव्य का जब विभाजन होएगा तो अब आप मुझे बताएं, सोच समझ के मुझे बताएं, ये संरचना में कितनी कोशिकाएं आपको दिखाई दे रही हैं? आप बोलेंगे सर हमें दो नहीं तीन कोशिकाएं दिखाई दे रही हैं, जो बड़ी वाली है वो तो यहीं पर ही है, कौन सी? कायिक कोशिका या नलिका कोशिका। लेकिन अब दो क्या बन गई हैं आपकी जनन कोशिकाएं। तो अब आप मुझे बताएं, लघु बीजाणु जो एक कोशिका थी जिसमें एक केंद्रक था, यहां से पहले असमान क्या हुआ? केंद्रक का विभाजन। जल्दी से रिपीट कर रहा हूं, ध्यान से सुनना। लघु बीजाणु जिसके अंदर एक केंद्रक था, अगुणित था, उसमें क्या हुआ? केंद्रक का विभाजन जो असमान था, दो केंद्रक बने, एक छोटा और एक बड़ा। बड़े वाले को हमने क्या बोला है? कायिक केंद्रक। छोटे वाले को हमने क्या बोला? जनन केंद्रक। सिंपल। फिर हमने कोशिका द्रव्य का विभाजन कर दिया तो दो कोशिकाएं बन गई, एक जनन कोशिका एक कायिक कोशिका। फिर हमने जनन कोशिका में वापस से केंद्रक का विभाजन किया और फिर कोशिका द्रव्य का विभाजन किया, जिससे जनन कोशिकाएं कितनी हो गई हैं? दो हो गई हैं। भैया यही दो जनन कोशिकाएं जो हैं, ध्यान से सुनना, यही जो दो जनन कोशिकाएं हैं यही कहलाती हैं बेटा आपके नर युग्मक। याद रखना, इन्हीं को ही हम क्या नाम देते हैं? नर युग्मक नाम देते हैं। क्या इतनी सी कहानी समझ में आई है? अब इसको डायग्रामेटिकली मैं आपको दिखाता हूं, कुछ इस तरीके से दिखता है ये। देखिएगा, क्या आपको यहां पर यह कोशिका दिखाई दे रही है? ये हमारी ncert में डायग्राम है। ये कोशिका है, ये कोशिका में कहीं ना कहीं विभाजन हुआ जिससे दो केंद्रक बन गए हैं। नीचे देखिए यहां पर जनरेटिव लिखा हुआ है। जनरेटिव का मतलब है बेटा जनन याद रखना, जनन कोशिका नीचे छोटी सी दिख रही है, और जो बड़ी वाली है वो कौन है? वेजिटेटिव है इंग्लिश में नाम, हिंदी में बोलते हैं कायिक कोशिका। ये मैंने यहां से यहां तक की प्रक्रिया आपको दिखा दी, लेकिन इस डायग्राम में जरा सोचिए क्या बता रखा है, क्या कितनी कोशिका दिखा रखी है? दो ना। लेकिन जब हम ncert पढ़ते हैं उसमें साफ साफ लिखा हुआ है क्या कि ये कोशिका में जो नीचे जो छोटी सी कोशिका है ना, ये एक बार फिर से विभाजन करती है और दो कोशिकाएं बनाती हैं, यानी फाइनली कितनी कोशिकाएं हो जाएंगी बेटा? एक तो बड़ी होएगी और दो कैसी होएंगी? छोटी होएंगी। जो दो छोटी हैं उनका नाम क्या है? जनन कोशिका, और जो बड़ी है उसका नाम क्या है? कायिक कोशिका। बताएं यहां तक की कहानी समझ में आई है या नहीं आई? यहां तक कोई कंफ्यूजन तो नहीं था? चलें आगे, आगे देखते हैं बेटा जी। अब आगे जो है थोड़ा सा भाग रह गया है, ठीक है, उसको हम कल आकर करेंगे कंप्लीट, ठीक है। लेकिन अभी सुनिए, अभी जाना नहीं, अभी सुनिए जो चीज जो है वो समझना बेटा, यहां पर क्या बोल रहा हूं। देखिएगा हमने आज कहां पर खत्म किया, देखिए हमने बात करी, ये हमारी क्या थी? लघु बीजाणुधानी। जिस लघु बीजाणुधानी में कितनी स्तरें थी जल्दी से मुझे बताएं? 4। और इसके अंदर क्या मिल रहे थे? चतुष्क मिल रहे थे, जिसके अंदर 4 कोशिकाएं थी। इस चतुष्क को मैंने बड़ा करके दिखाया, सिर्फ बड़ा करके दिखा रहा हूं, ठीक है, समझना। इस चतुष्क के अंदर जो 4 कोशिकाएं हैं, 1 2 3 और 4, ठीक है, इन चारों कोशिकाओं में एक क्या है जरा जल्दी से मुझे बताएं, बड़ी कोशिका है, ठीक है, और दो हमारी छोटी कोशिकाएं हैं। कोई दिक्कत तो नहीं थी, समझ में आ गया? अब बस जाने से पहले एक बिंदु और सुन लीजिए। क्या आपको टैपिटम का कार्य याद आ रहा है? क्या था टैपिटम का कार्य? जल्दी से मुझे बताएं, जल्दी से बताएं टैपिटम के क्या कार्य थे, या टैपिटम से रिलेटेड दो बिंदु मैंने आपको बताए थे, सिर्फ दो। पहला, टैपिटम की कोशिकाएं एकल केंद्रकीय थी कि बहुकेंद्रकीय थी? याद करिए, आज ही बताया था, कैसी थी? बहुकेंद्रकीय, ठीक है। दूसरा बिंदु बताया था, कार्य क्या था टैपिटम का? आपने बोला सर टैपिटम जो है पोषण देगा, किसको देगा? इन्हीं कोशिकाओं को ही तो क्या देगा? पोषण देगा। दो चीजें समझ में आ गई। अब तीसरी चीज सुनिएगा बेटा जी, तीसरा कार्य किसका भैया? हमारी इस स्तर टैपिटम का तीसरा कार्य ध्यान से सुनना। ये टैपिटम की जो कोशिकाएं हैं, ये हमारी टैपिटम है जो बहुकेंद्रकीय है, ये टैपिटम की कोशिकाएं एक एंजाइम स्रावित करती हैं। क्या स्रावित कर रही हैं बच्चों? एंजाइम, और उस एंजाइम का नाम है कैलेज।
क्या ये चीज समझ में आई है बेटा? क्या टैपिटम ने क्या स्रावित किया, किसका स्त्रावण किया है? हमने बोला टैपिटम ने एक एंजाइम स्रावित किया है बालक, जिसका नाम आपने याद रखना है। क्या नाम है? कैलेज। जैसे माल्टेज माल्टोज को तोड़ता है, सुक्रेज सुक्रोज को तोड़ता है, लाइपेज लिपिड्स को तोड़ता है, प्रोटीएज प्रोटीन को तोड़ता है, तो कैलेज किसको तोड़ेगा? सोच समझ के मुझे बताएं। ये टैपिटम ने यहां पर एंजाइम स्रावित किया जिसका नाम क्या था? कैलेज। ये किसको तोड़ेगा जरा जल्दी से मुझे बताएं। ये तोड़ेगा किसको? इस कैलोज स्तर को तोड़ देगा। देखिएगा ये कैलोज स्तर जब टूट जाएगी तो सोच समझ के मुझे बताएं कौन मुक्त हो जाएगा? कौन मुक्त हो जाएंगे? ये मुक्त हो जाएंगे। कौन? ये संरचनाएं दिखाई दे रही हैं, ये संरचनाएं क्या हो जाएंगी? मुक्त हो जाएंगी। और इन संरचनाओं को हम क्या नाम देंगे बच्चों? इन संरचनाओं को हम नाम देंगे क्या? पराग कण। क्या नाम दिया है? पराग कण। तो जरा जल्दी से मुझे बताएं, लघु बीजाणु, लघु बीजाणु थे ना अंदर, उन लघु बीजाणुओं में परिपक्वन से कहीं ना कहीं किसका निर्माण हो गया भैया? परागकण का निर्माण हो गया। अब इस परागकण में और भी परिवर्तन आएंगे जो हम कल देखेंगे, ठीक है। कल मिलेंगे इसी टाइम पर 10 बजे। Take care, bye bye.